इस दिसंबर 2021 के महीने में टाटा मोटर्स इंडिया की largest, second largest automobile company बन चुकी है। जी हाँ, टाटा ने HYUNDAI को पीछे छोड़ दिया है और बन चुकी है सेकंड नंबर की इंडिया लार्जेस्ट ऑटोमोबाइल। आज हम देखेंगे top 25 car selling in the December 2021। चलिए शुरू करते हैं। ट्वेंटी फिफ्थ नंबर पर आई है अमेज, जिसकी सेल्स 3659 यूनिट्स हुई है। ये गाड़ी अक्सर इस लिस्ट में हुआ नहीं करती थी, जो कि दो तीन महीने से, लेकिन दिसंबर के महीने में इसकी सेल्स काफ़ी अच्छी हुई है और ये ट्वेंटी फिफ्थ नंबर की टॉप सेलिंग कार बन चुकी है। उसके बाद ट्वेंटी फोर नंबर पर आती है टाटा की टियागो, जिसकी सेल्स 3675 यूनिट्स हुई है। हालांकि ये गाड़ी 24 नंबर डिज़र्व नहीं करती, लेकिन इसी की बहन tatapunch की आने की वजह से इसको यहाँ पे आना पड़ा है। कभी भी टियागो की सेल्स इतनी कम नहीं हुई है जितनी कि दिसंबर 2021 में हुई है। उसके बाद 23 नंबर पर आ जाती है होंडा की सिटी। होंडा की सिटी की सेल्स 3743 यूनिट्स हुई है। ये गाड़ी भी कभी भी इस टॉप 25 के लिस्ट में कभी कभार ही आया करती थी, इसकी जगह पे सियाज हुआ करती थी, लेकिन अब लोगों को भी पता चलने लगा है कि ओरिजिनल जो वैल्यू फॉर मनी गाड़ी होती है वो क्या होती है, और लोग भी वाइजली चूज़ करने लगे हैं अब गाड़ियों को। इस वजह से सिटी को भी बेनिफिट मिला है और आ गई है ट्वेंटी थर्ड नंबर पर। उसके बाद ट्वेंटी सेकेंड नंबर पर आई है महिंद्रा की XUV 700। Mahindra ने जो क्लेम किया है, ये जो सेल्स है 3980, वो महिंद्रा ने क्लेम किया है कि ये उतनी ही सेल्स है जो कि उन्होंने कस्टमर्स को डिलीवर किए। हालांकि अगर इतनी रिक्वेस्ट और जो बुकिंग्स पेंडिंग नहीं होती तो आज XUV 700 top 10 selling cars में से एक होती। उसके बाद 21 नंबर पर आई है टोयोटा की इनोवा क्रिस्टा, जिसकी सेल्स 3989 यूनिट्स हुई है। ये गाड़ी का 21 नंबर पर होना सभी को स्ट्रेंज लगता है, लेकिन टोयोटा है और बिकती भी ज़्यादा है, लोग बाग ख़रीदना पसंद करते हो। आज भी इनोवा क्रिस्टा को despite being the fact that others option are too available for in Indian market, उसके अलावा लोग इनोवा को प्रेफर करते हैं। उस वजह से इनोवा 21 नंबर पर आ चुकी है। उसके बाद ट्वेंटी नम-, ट्वेंटीथ नंबर पर है किया की सेल्टोस। सेल्टोस की यूनिट्स जो बिकी है वो 4012 यूनिट्स हुई है। हालांकि ये गाड़ी एक समय था जब ये गाड़ी अकेली 10,000 15,000 यूनिट्स तक बिका करती थी, लेकिन इस साल दिसंबर महीने में ये ट्वेंटीथ नंबर पर, ट्वेंटीथ नंबर पर आ गई है और 4,000 यूनिट्स ही बिक पाई है।
उसके बाद नाइनटीन्थ नंबर पर बात करते हैं मारुति एक्सएल सिक्स की, जिसकी सेल्स 4090 यूनिट्स हुई है। हालांकि ये अर्टिगा का ही स्पोर्टियर वर्जन है। Maruti Ertiga global NCAP crash test में three out of five star लेके आई है। लोगों का भरोसा भी रहता है और सेवन सीटर फैमिली एमपीवी में फ़िलहाल अभी एक अच्छा ऑप्शन इंडियन मार्केट में भी है, तो लोग एक्सएल सिक्स को भी काफ़ी पसंद कर रहे हैं। उसके बाद एटीन्थ नंबर पर आई है एक्सयूवी की three X U V three double O Mahindra की, जिसकी sales four thousand two hundred and sixty units हुई है। हालांकि ये गाड़ी भी इस लिस्ट में नहीं होती है, लेकिन लोग बाग खरीदना अब इसको पसंद कर रहे हैं। काफ़ी वैल्यू फॉर मनी भी लोगों को लगती है और काफ़ी अच्छी गाड़ी होने के चांस ज़्यादा अच्छी होने के की वजह से ये एटीन्थ नंबर पर आ पहुँची है। उसके बाद सत्रह सेवनटीन्थ नंबर पर है टाटा की अल्ट्रोज़, जिसकी sales five thousand and nine units हुई है। हालांकि ये गाड़ी भी इतने कम सेल्स डिजर्व नहीं करती, लेकिन इसी की बहन tatapunch के आने की वजह से और टाटा ने जो वेरिएंट्स में प्राइसिंग रखी है उसमें ज़्यादा फ़र्क ना होने की वजह से लोग अल्ट्रोज़ और अल्ट्रोज़ को छोड़ के वहाँ पे जा रहे हैं। उसके बाद सिक्सटीन नंबर पर एस्प्रेसो आई है, जिसकी sales five thousand one hundred and fifty units हुई है। फिफ्थ फिफ्टींथ नंबर पर आती है मारुति की सॉरी महिंद्रा की बोलेरो, जिसकी यूनिट्स जो बिकी है वो five thousand three hundred and fourteen units बिकी है। हालांकि महिंद्रा ने अभी अभी बोलेरो नियो को लॉन्च किया है एज अ न्यू जनरेशन भी मान लो टी वी थ्री हंड्रेड का, और उसी की सेल्स भी है इसमें। उसके बाद फोर्टीन नंबर पर आई है मारुति की सेलेरियो, जिसकी sales five thousand six hundred and fifty six units बिकी है। ये हालांकि फर्स्ट नंबर पर होनी चाहिए थी, क्योंकि इसने सबसे ज़्यादा पेट्रोल में माइलेज क्लेम किया किया है अभी फ़िलहाल इंडिया की कार में। ट्वेंटी सेवन का माइलेज इसने क्लेम किया था। उसके बाद जो है थर्टीन नंबर पर आई है HYUNDAI की आई टेन नियोस, जिसकी sales six thousand one hundred and fifty one units हुई है। जब से HYUNDAI ने इस गाड़ी को लॉन्च किया है तब से गाड़ी अच्छे खासे सेल्स नंबर HYUNDAI को दे रही है। लोग बाग काफ़ी पसंद करते हैं उसको ख़रीदना और काफ़ी फीचर से भरपूर होने की वजह से बिकती भी ज़्यादा है। ट्वेल्व नंबर पर आई है HYUNDAI की क्रेटा, जिसकी sales seven thousand six hundred and nine units ही हो पाई है। हालांकि ये गाड़ी अपने सेगमेंट की किंग हुआ करती थी और आज यहाँ पे इस पोजीशन पे आके आ पहुँची है। लोग बाग कम खरीद रहे हैं अब HYUNDAI क्रेटा को as compare to the other options consider वो कर रहे हैं, इस वजह से क्रेटा सेवन थाउजेंड ही बिक पाई है। उसके बाद इलेवेंथ नंबर पर आई है टाटा की पंच, जो आठ हज़ार आठ eight thousand and eight units बिकी है। टाटा ने अभी अभी जस्ट फ़िलहाल इसको लॉन्च किया है और काफ़ी अच्छा रिस्पांस मिलने की वजह से इसकी सेल्स भी काफ़ी ऊपर पहुंच चुकी है और उसी का अफेक्ट है जो टाटा टियागो और टाटा अल्ट्रोज़ की सेल्स जो डाउन हुई है इसी की वजह से। उसके बाद टेंथ नंबर पर आती है मारुति की इको, जिसकी sales nine thousand one hundred and sixty five units हुई है। ये गाड़ी इंडिया में कम्यूटर व्हीकल्स के लिए ज़्यादा यूज़ की जाती है, तो लोग बाग वो जो बिजनेस से रिलेटेड उनका वर्क होता है वो काफ़ी इसको प्रेफर करते हैं। उसके बाद नाइन्थ नंबर पर आई है मारुति की ब्रेजा, जिसकी सेल्स nine thousand five hundred and thirty one units हुई है। हालांकि मारुति ने डीजल इंजन बंद कर दिया इंडिया में, लेकिन फिर भी ब्रेजा की सेल्स अच्छी खासी अभी भी स्टेबल हो रही है, बहुत ज़्यादा माइनस में नहीं गई है, हालांकि डाउन हुई भी है। उसके बाद एट्थ नंबर पर है HYUNDAI की वेन्यू, जिसकी sales ten thousand three hundred and sixty units हुई है। HYUNDAI वेन्यू अक्सर ब्रेजा के नीचे हुआ करती थी, लेकिन दिसंबर 2021 के महीने इसकी सेल्स टेन थाउजेंड यानी कि वन थाउजेंड अप है कंपेयर टू ब्रेजा। उसके बाद सेवन्थ नंबर पर आई है मारुति की डिज़ायर, जिसकी sales ten thousand six hundred and thirty three units हुई है। ये अकेली एक अभी कॉम्पैक्ट सेडान है जो कि टॉप टेन में आती है इंडिया में। कॉम्पैक्ट सेडान का मार्केट ऑलमोस्ट ख़त्म हो रखा है इंडिया में। ये अकेली है जो टॉप टेन में आई है और हमेशा बनी रहती है टॉप टेन में। इसकी sales ten thousand six hundred thirty three units हुई है। उसके बाद सिक्स्थ नंबर पर है मारुति की ही ऑल्टो, जिसकी sales eleven thousand one hundred and seventy units हुई है। ये गाड़ी बिका ही करती है, बिका ही करती है। पेट्रोल में और सीएनजी में काफ़ी रिफाइंड और रिलायबल इंजन होने की वजह से जो मिड बजट वाले होते हैं, जिनका बजट बहुत ज़्यादा टाइट होता है, वो लोग काफ़ी प्रेफर करते हैं इंडिया में इसको। इसके बाद फिफ्थ नंबर पर आई है मारुति की अर्टिगा, जिसकी sale eleven thousand eight hundred and forty units हुई है। एक पिछले साल के मुकाबले twenty nine percent plus growth में, जो कि एक बहुत अच्छी चीज़ है। लोग बाग अभी काफ़ी प्रेफर करने लगे हैं अर्टिगा को और उसी का नतीजा है ये टॉप फाइव की लिस्ट में। उसके बाद फोर्थ नंबर पर आई है टाटा की नेक्सॉन, जिसकी sales twelve thousand eight hundred and ninety nine units बिकी है, जो कि पिछले साल के मुकाबले eighty eight percent growth plus में जा रही है। टाटा ने जब से नेक्सॉन को लॉन्च किया है तब से इसकी सेल्स प्लस में ही हमेशा रही है, कभी भी माइनस नहीं गई है। उसके बाद थर्ड नंबर पर है मारुति की बलेनो, जिसकी sales fourteen thousand four hundred and fifty eight units हुई है। हालांकि बलेनो टॉप फाइव में ही रहती है, लेकिन इसकी सेल्स भी काफ़ी माइनस हुई है as compare to previous year. और आप कंपेयर कर लो और किसी महीने की ट्वेंटी वन की, ट्वेंटी ट्वेंटी वन के बलेनो, हालांकि twenty twenty two new facelift आने वाला है, उस वजह से भी इसकी सेल्स पे काफ़ी अफेक्ट हुआ है। उसके बाद सेकंड नंबर पर आती है मारुति की स्विफ्ट, जिसकी sales fifteen thousand six hundred and sixty one unit हुई है। ये और बलेनो ऐसी गाड़ी है मारुति के लिए जो टॉप फाइव में हमेशा बनी रहती है, कभी भी टॉप फाइव की प्लेस पोजीशन को ये छोड़ती नहीं है। उस वजह से स्विफ्ट की आज भी फिफ्टीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड यूनिट्स बिक रही है। उसके बाद फर्स्ट नंबर पर है मारुति की वैगनर, nineteen thousand seven hundred and twenty nine unit से बिकी है और पिछले साल के मुकाबले इलेवन परसेंट प्लस ग्रोथ में। हालांकि इस जगह पे सेलेरियो को होना चाहिए था, लेकिन नहीं, वैगनर ही है अभी फर्स्ट नंबर की। सो अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करके जाना। धन्यवाद।